शिक्षा के जिज्ञासुओं नमस्कार, आपका स्वागत है डॉक्टर पवन शुक्ला एजुकेशनलिस्ट के यूट्यूब चैनल पर। आप जान ही रहे हैं हम लोग शिक्षा शास्त्र विषय की चर्चा अपने चैनल पर कर रहे हैं और इस चर्चा का क्रम इस समय शिक्षा की दार्शनिक पृष्ठभूमि में पहुंचा है। शिक्षा की दार्शनिक पृष्ठभूमि में हमने कई विचारधाराओं का अध्ययन किया। अब हम महान दार्शनिकों का अध्ययन करते हैं जो कि शिक्षा के संदर्भ में एक विशिष्ट मत रखते थे, जिन्होंने समाज को एक दिशा दशा दी थी। समाज के उत्थान के लिए उन्होंने अपने जीवन का समर्पण किया था। ऐसे महान दार्शनिकों का नाम जब लिया जाता है तो उसमें सर्वोपरि हैं श्री स्वामी विवेकानंद जी, जो कि बारह जनवरी अठारह को पैदा हुए थे और तिरसठ और तिहत्तर का अठारह सौ तिहत्तर को पैदा हुए थे और इनका जन्म कोलकाता में हुआ था, जबकि ये नरेंद्र दत्त नाम से जाने जाते थे। और बचपन से ही इनकी रुचि अध्ययन अध्याय में थी, जो भी थे विषय को बहुत गूढ़ता से अध्ययन करते थे और सत्य की खोज के लिए ही ये परेशान रहते थे। तो निश्चित रूप से इन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त किया और उसी संदर्भ में स्वामी रामकृष्ण से इनका जो, इनकी जो मुलाकात होती है उनसे बड़े प्रभावित हुए। वे वहाँ जा कर के उनसे ईश्वर के संदर्भ में पूछने लगे कि ईश्वर हैं कि नहीं हैं। तो स्वामी रामकृष्ण ने कहा कि ईश्वर को तुमको देखना है और उन्होंने ईश्वर का साक्षात्कार कराया। तब से नरेंद्र दत्त स्वामी विवेकानंद हुए और वे हिंदू समाज के उत्थान के लिए, मानवता के उत्थान के लिए दिन प्रतिदिन अपने जीवन को समर्पित करते रहे। इनके दर्शन आज का जो हमारा प्रकरण है वह है स्वामी विवेकानंद का NAVYA VEDANTA तथा शिक्षा की बात की जा रही है। वेदांत के संदर्भ में आपने वेदांत दर्शन में देखा कि वेदांत जो है वह वेदों के जो अंत के रूप में उपनिषदों का दर्शन था उसको स्वीकार किया गया और उसमें कई दार्शनिक विचारधाराओं का उदय भी हुआ, जिसमें अद्वैत वेदांत को भी आपने देखा और इस तरह से आज NAVYA VEDANTA की बात की जाती है। इनके वेदांत को NAVYA VEDANTA दर्शन इसलिए कहा जाता है कि ये भारत की जो पूर्व की संस्कृति और जो पश्चिम का विज्ञान था उसके मेल के पक्षधर थे। वो चाहते थे कि जो पश्चिम का विज्ञान यानी यूरोप और अमेरिका जैसे देशों का जो विज्ञान में खोज हुई है, विज्ञान की खोजों के द्वारा भारत के जीवन को भी उच्चतर बनाया जा सकता है और बनाया जाना चाहिए। इनका मुख्य जोर यही था। लेकिन वे किसी भी दशा में भारत के जो मूल्य थे, भारत का जो दर्शन था, उसका त्याग नहीं करना चाहते थे और वे अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका भी गए थे, जहां विश्व धर्म सम्मेलन हो रहा था। शिकागो वक्तिका नामक उनकी पुस्तक है, जिसमें उन्होंने उसका बृहद वर्णन किया है। पूरा पूरा वर्णन उसमें मिलता है कि किस तरह से उन्होंने हिंदू धर्म की जो विभिन्न प्रक्रियाएं हैं, कर्मकांड और जन्म मृत्यु और जो कर्म का सिद्धांत है, सबका उन्होंने एक औचित्यपूर्ण तरीके से वैज्ञानिकता के साथ उसको सिद्ध किया था। अमेरिका में वे बहुत ही लोकप्रिय हुए थे। तो उनके भाषण के पश्चात वे वहाँ से आए और रामकृष्ण मठ के रामकृष्ण मठ की स्थापना के साथ ही उन्होंने भारत के जीवन दर्शन को उत्थान के लिए आगे बढ़ा, अपने जीवन को समर्पित कर दिया। उनके जीवन की बहुत सारी प्राप्तियाँ हैं जिनको आप जानना चाहेंगे और जानना भी चाहिए। तो उसी प्राप्तियों में हमें शिक्षा जगत के संदर्भ में इनकी जो शिक्षा के कई पुस्तकें हैं उसका भी अध्ययन आप करेंगे तो बहुत कुछ मिलेगा। शिक्षा के संदर्भ में उनकी बड़ी सारी, बहुत सारी बातें देखने लायक हैं। वे कहते थे कि जो शिक्षा प्रणाली जनसाधारण को जीवन संघर्ष से जूझने की शक्ति प्रदान करने में सहायक नहीं होती है, जो मनुष्य के नैतिक बल का, उसकी सेवावृत्ति का, उसमें सिंह के समान साहस का विकास नहीं करती, वह भी क्या शिक्षा नाम के योग्य है। अब आप इस वाक्य को जो कोटेशन यहाँ लिखा गया है कथन, आप देखिए तो स्वामी विवेकानंद के जो NAVYA VEDANTA के भाव, शिक्षा के संदर्भ में भाव था, उसको स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। स्वामी विवेकानंद चाहते थे कि ऐसी शिक्षा हो जो जनसाधारण को जीवन संघर्ष से जूझने की शक्ति प्रदान करे, उसमें सहायक सहायक हो। वे चाहते थे कि उनमें मनुष्य के नैतिक बल का उसमें विकास करे, उनमें सेवा वृत्ति का विकास करे और उनमें सिंह के समान साहस का विकास करे। वही शिक्षा कहलाती है। जो ऐसा नहीं करती उसे शिक्षा नहीं कहा जा सकता। तो जो शिक्षा की परिभाषा तथा शिक्षा के उद्देश्यों की बात की जाए तो स्वामी विवेकानंद परिभाषा का आश्रय नहीं लेते थे और वे कहते थे कि उन्होंने कहा था कि मैं किसी भी बात की कभी परिभाषा नहीं करता, फिर भी शिक्षा की व्याख्या शक्ति के विकास के रूप में की जा सकती है। किसके रूप में की जा सकती है? शक्ति के विकास के रूप में शिक्षा की बात की जा सकती है। और वह शक्ति की विकास किस प्रकार का होगा? वह शक्ति जो मनुष्य में निहित पूर्णता का विकास है, यानी शिक्षा मनुष्य में निहित पूर्णता का, अंतर्निहित पूर्णता का विकास है। Education is the manifestation of eternal power already exist in man, जो कि पहले से ही विद्यमान है, जो मनुष्य में पहले से ही विद्यमान है, उस पूर्णता का विकास करना ही स्वामी जी शिक्षा मानते थे। श्री स्वामी विवेकानंद जी के NAVYA VEDANTA में शिक्षा द्वारा मनुष्य का निर्माण किया जाता है और समस्त अध्ययनों का अंतिम लक्ष्य मनुष्य का विकास करना है। जिस अध्ययन द्वारा मनुष्य की संकल्प शक्ति का प्रवाह संयमित होकर प्रभावोत्पाद प्रभावोत्पादक बन सके, उसी का नाम शिक्षा है। जरा सा इसका समझिएगा, शिक्षा द्वारा मनुष्य का निर्माण किया जाता है। जो मनुष्य है वह जन्म से मनुष्य है निश्चित रूप से, लेकिन अज्ञानता के कारण, वेदांत दर्शन यही कहता है कि अज्ञानता के कारण, माया के कारण वह जो वास्तविक सत्य है उसको न सत्य मान करके इस क्षणभंगुर, इस नश्वर जगत को ही सत्य मान लेता है। इसलिए वो कहते हैं कि जो मनुष्य में निहित पूर्णता का विकास करना है और मनुष्य का निर्माण जिससे किया जाए, समस्त अध्ययनों का अंतिम लक्ष्य यही है कि मनुष्य का विकास करना, मनुष्य कैसे मनुष्यता के संदर्भ में विकसित हो। जिस अध्ययन का मनुष्य की संकल्प अध्ययन द्वारा मनुष्य की संकल्प शक्ति का प्रवाह संयमित होकर के प्रभावोत्पादक बन सके, उसी का नाम शिक्षा है। यानी वे कहते थे कि वह कुछ भी, जो भी अध्ययन संकल्प शक्ति का प्रवाह संयमित कर दे, संतुलित कर दे और जिसके द्वारा वह प्रभावोत्पादक बन सके, यानी वह प्रभाव उत्पादक बन सके, उसी का नाम शिक्षा है। शिक्षा उस जानकारी के समुच्चय का नाम नहीं है जो तुम्हारे मस्तिष्क में भर दे गई है और वहाँ पड़े पड़े तुम्हारी सारी ज़िंदगी बिना पचाए सड़ रही है। यानी इस तरह से वे जो अनुपयोगी विषय हैं और अनुपयोगी शिक्षा के जो विभिन्न पक्ष हैं उनको भी उपेक्षित करते हैं। वे नहीं चाहते हैं कि ऐसी शिक्षा दी जाए जिसका कि दैनिक जीवन में उपयोग न हो। ऐसा, ऐसी शिक्षा किसी काम की नहीं है कि जिसको आप ग्रहण कर लें और वह आपके मस्तिष्क में एक जैसे सड़क आपके मस्तिष्क में पहुंच करके वह केवल सड़ रही हो, वो पच न सके, ऐसी शिक्षा की कोई आवश्यकता नहीं है। वे आ, जो कहते थे, पहले भी उन्होंने कहा था कि आज हम लोग दीन हो गए हैं, हम प्रत्येक कार्य को दूसरों के डर से करते हैं, डरते हुए बोलते हैं, डरते हुए सोचते हैं। ऐसा लगता है कि हमने शत्रुओं के देश में जन्म लिया है, मित्रों के नहीं। तो इस तरह से उन्होंने कहा कि जो जो हमें अब तक इस तरह से दबाया गया है या अंग्रेज़ों के और मुसलमानों के शासनकाल में, इस तरह से हमारी जो संस्कृति है उसको नष्ट की गई है, उस पर हमें गौर करना चाहिए। हमारी जो क्षमताएँ हैं, आप स्वयं ब्रह्म हैं, तत्वमसि और अहं ब्रह्मास्मि की बात है, तो आप में सब कुछ क्षमताएँ पहले से ही विद्यमान हैं। विद्यार्थी में समस्त क्षमताएँ पहले से ही विद्यमान हैं। बस शिक्षक या शिक्षा व्यवस्था को चाहिए कि वो जो क्षमताएँ उसमें पहले से ही विद्यमान हैं उनका वह प्रकटीकरण करे, उसकी प्रकटीकरण की व्यवस्था करे और वह प्रकटीकरण इस प्रकार से हो कि उसका जीवन उच्च हो सके, उसके जीवन में उत्पादकता बढ़ सके, वह बेहतर जीवन व्यतीत कर सके। इसीलिए इन्होंने शिक्षा पर विशेष जोर दिया। और शिक्षा के उद्देश्यों के संदर्भ में बात की जाए तो उन्होंने कहा कि पहली बात तो शारीरिक पूर्णता की बात है। शिक्षा के उद्देश्य संदर्भ में पहला उद्देश्य है शारीरिक पूर्णता, क्योंकि जो आपके आपका अस्तित्व है इस भौतिक शरीर के कारण है, इसलिए इस भौतिक शरीर को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए आपको योग, व्यायाम, खेल कूद आदि करना चाहिए। वे एक जगह कहते हैं कि जो युवक है उसके लिए गीता के अध्ययन से बेहतर है कि वह फुटबॉल के मैदान में अपने आप को और सबल बने, बनाए, उसके द्वारा वह स्वर्ग तक ज़्यादा करीब पहुँच सकता है जितने गीता के अध्ययन की अपेक्षा। उसका मात्र इतना ही आधार है कि वे चाहते हैं कि जो शारीरिक पूर्णता है, आपके जो शरीर का विकास है, अगर वह संतुलित रूप से पूर्णता की ओर होगा तो निश्चित रूप से जो व्यक्ति है, जो बालक है, वह जब शरीर ही स्वस्थ होगा तो मन भी उसका स्वस्थ होगा और बिना दोनों के स्वस्थ रहने, संतुलित रहने के शिक्षा का जो लक्ष्य है वह पूरा नहीं हो सकता। तो पहला उद्देश्य था उनका कि शारीरिक पूर्णता का विकास करना। उसके बाद दूसरी बात की जाए तो दूसरे में वो कहते हैं कि जो शिक्षा का उद्देश्य है वह जीवन संघर्ष के लिए तैयारी है। जीवन संघर्ष के लिए तैयारी का तात्पर्य क्या है कि जो जीवन है वह हर पल संघर्ष के मय है, हर पल संघर्ष से युक्त है। आपके जो ज्ञान है, आपका जो शिक्षा है, आपकी जो शिक्षा है वो इस प्रकार से होनी चाहिए कि जो आपका जीवन का संघर्ष है वह सहज हो सके, सरल हो सके, आप अपने जीवन के लक्ष्यों को सहजता से प्राप्त कर सकें। ऐसी शिक्षा की संकल्पना स्वामी विवेकानंद जी कहते थे, जिससे जीवन संघर्ष सहज हो सके, आजीविका का जो समस्या है वह सरल हो सके। जो आप या आप किसी का उपकार करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आवश्यक है कि आप उस सक्षमता हो आप में, आपके पास धन हो, आपके पास उस तरह की मनोवृत्ति हो। तो इस तरह जीवन का जो संघर्ष है, पहले तो आप स्वयं का भरण पोषण, अपने परिवार का भरण पोषण, जो दैनिक जीवन जीवन की आवश्यकताएं उनको पूरा करने योग्य बने, और उसके बाद समाज, राष्ट्र, इस तरह से आप तभी कर सकते हैं जब आप व्यक्तिगत रूप से संतुष्ट होंगे। तो जो जीवन का संघर्ष है उस संघर्ष की तैयारी करना, तैयारी कराना शिक्षा का दूसरा उद्देश्य है। तीसरा उद्देश्य उन्होंने कहते कहते हैं कि राष्ट्रीयता एवं अंतर्राष्ट्रीयता का विकास। जो राष्ट्रीयता का भाव है आ, कि आप एक राष्ट्र के रूप में अपने आप को समझें, आप एक राष्ट्र के अंग के रूप में अपने आप को समझें, स्वीकार करें, आत्मसात करें, अपनी राष्ट्रीयता को, अपने भावों को इस तरह से समझें कि देश आपका है, दायित्व तो आपका है। और अंतर्राष्ट्रीयता की भी बात करते थे कि उसका भी अंतर्राष्ट्रीयता के भाव का भी विकास होना चाहिए, जिससे कि जो मानवता है, मानवता किसी प्रकार से पीड़ित न हो। आप मानवता के पीड़ा को दूर करने में अपनी क्षमता का जितना बेहतर उपयोग कर सकेंगे, उसके लिए आवश्यक है कि आप में, विद्यार्थी में राष्ट्रीयता और अंतर्राष्ट्रीयता के भाव का विकास हो। इसलिए वो कहते हैं, अ वीर, साहस का अवलंबन करो, गर्व से कहो, मैं भारतवासी हूँ और प्रत्येक भारतवासी मेरा भाई है। तुम चिल्ला कर कहो कि मूर्ख भारतवासी, ब्राह्मण भारतवासी, चांडाल भारतवासी सभी मेरे भाई हैं। यह भाव बताता है कि किस तरह से स्वामी विवेकानंद जी प्रत्येक भारतवासी में एकता की बात सोचते थे और आत्मसात करते थे। वे कहा, उनके बारे में बहुत बार अध्ययन करने पे आपको ज्ञात होगा कि वे जहाँ भी जाते थे, बिना छुआछूत के, बिना भेदभाव के उठना बैठना, खाना पीना करना, सब कुछ वे करते थे, क्योंकि वे चाहते थे कि जो भारत का हर नागरिक है वह जो सामाजिक व्यवस्था में जातीयता को दिया आधार बनाया गया, वह केवल जातीयता वैवाहिक संबंधों तक ही रहे तो बेहतर है। बाकी और हर जगह हर भारतवासी अपने व्यावसायिक और वैवाहिक संबंधों को जो जातीयता है उसको आ, अपनी जगह रख करके किसी प्रकार का कोई भेद किसी में न करे, चाहे वह ब्राह्मण भारत भारतवासी हो, चाहे चांडाल भारतवासी हो, चाहे मूर्ख भारतवासी हो, किसी के संदर्भ में भी वे किसी भी प्रकार के भेदभाव की बात नहीं चाहते। उनकी कल्पना थी कि जो पूरा भारतवर्ष है, पूरे भारतवर्ष के सभी लोग एक भाव से सोचें और एक दूसरे के हित में, एक दूसरे के जीवन के उत्थान में अपनी पूर्णता का सहयोग करें, अपने आप को पूर्ण बनाएं, दूसरे को भी पूर्णता की ओर ले जाएं, तभी जो जीवन का लक्ष्य है वह पूर्ण होता है। अगली बात है चरित्र का विकास। चरित्र के संदर्भ में स्वामी विवेकानंद जी बहुत ही महत्वपूर्ण बात कहते हैं कि आज हमें जिसकी वास्तविक आवश्यकता है वह है चरित्रवान स्त्री पुरुष। वे कहते थे कि आज हमें जिसकी वास्तविक आवश्यकता है वह है चरित्रवान स्त्री पुरुष। किसी भी राष्ट्र का विकास, उसकी सुरक्षा बहुत कर उसके चरित्रवान नागरिकों पर ही निर्भर करती है। चरित्रवान का तात्पर्य आप बृहद जो संप्रत्यय है चरित्र का, उसमें समझने का प्रयास करिएगा। चरित्र को आजकल बहुत संकुचित दृष्टिकोण से कुछ संबंधों के आधार पर ही समझा जाता है, जबकि वह एक अंश मात्र है। चरित्र पूरे जीवन का जो आचार व्यवहार है, जो मूल्यों का एक समुच्चय है, उसके आधार पर निर्मित होता है। और स्वामी जी चाहते थे कि जो भारत के लोग हैं वे चरित्रवान बने, और चरित्रवान के जो नागरिक होगा, चरित्रवान नागरिक ही पूरे विश्व का, भारत देश का विकास करेगा, और जब वो देश का विकास करेगा तभी वह विश्व का विकास करेगा। क्योंकि जो ब्रह्मचर्य का पालन उन्होंने बल दिया था कि ब्रह्मचर्य देखा जाए तो ब्रह्मचर्य के द्वारा ही मनुष्य में आध्यात्मिक और बौद्धिक शक्तियों का विकास होता है और वह मन वचन कर्म से पवित्र बन सकता है। क्योंकि जो ब्रह्मचर्य के बाद जो यौन संबंधों की बात होती है, पुनः जो आपके प्रजनन की बात होती है, देखा जाए तो जो भारतीय संस्कार हैं उसमें संतानोत्पत्ति के अतिरिक्त किसी भी प्रकार के संबंध की पूर्णतः उपेक्षा की जानी चाहिए, क्योंकि ब्रह्मचर्य में जो वीर्य का संरक्षण होता है वह ओजवान बनाता है, आपको ओजस्वी बनाता है, आप में एक आंतरिक शक्ति का वह सृजन करता है, वह आंतरिक शक्ति है ही, इसलिए उसका संरक्षण करना चाहिए। स्वामी जी धार्मिक विकास को भी शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य मानते थे। वे कहते थे कि प्रत्येक व्यक्ति उस साथ अथवा धर्म को मालूम कर सके जो उसके अंदर छिपा है। इसके लिए उन्होंने मन और हृदय के प्रशिक्षण पर बल दिया और बताया कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जिसे प्राप्त करके बालक अपने जीवन को प्रवृत्त कर सके, आज्ञा पालन कर सके, समाज सेवा एवं महापुरुषों और संतों का अनुकरण कर सके। तो इस प्रकार से अगर आप चाहें तो इसको भी देख सकते हैं। अगला उद्देश्य धार्मिक विकास के रूप में होना चाहिए, क्योंकि धर्म जीवन का एक आधार है। आप देख रहे हैं विश्व में कोरोना का कहर चल रहा है और यहाँ भी धर्म का नाम आ जाता है कि कुछ लोग धर्म के नाम पर भी इसको प्रसारित प्रचारित करने का प्रयास कर रहे हैं। तो मानवता से बड़ा कोई धर्म नहीं है और मानवता ही एकमात्र धर्म होना चाहिए, इसलिए वे धार्मिक विकास को बल देने की बात करते हैं। और जो आप हमारी हमारी भारतीय भारत भारतीय संस्कृति है उसमें विभिन्नता है, तो इसलिए जो विभिन्नता में एकता की बात है वह भी उनकी शिक्षा का एक उद्देश्य है कि जो विभिन्नता दिखाई पड़ रही है और वास्तव में जो विभिन्नता है भी उसमें भी हमें एकता का सूत्र स्थापित करना चाहिए, विभिन्नता में एकता का विकास करना चाहिए, क्योंकि इसी विभिन्नता में एकता के विकास के परिणाम स्वरूप ही मानवता का उत्थान हो सकता है। स्वामी विवेकानंद पूर्व से लेकर के पश्चिम तक कई विश्व के समस्त कई देशों की यात्रा उन्होंने की थी और हर जगह वे इसी सूत्र को, इसी लक्ष्य को स्थापित करने का प्रयास करते रहे। स्वामी विवेकानंद के संदर्भ में जो आज का हमारा प्रसंग था वह NAVYA VEDANTA में शिक्षा के उद्देश्य तक पहुंचा है। अगले वीडियो में हम उनके पाठ्यक्रम, छात्र संकल्पना आदि पत्तियों की बात करते हैं। तब तक आप जो कुछ कहना सुनना हो कह सकते हैं। चैनल लाइक करने, शेयर करने, सब्सक्राइब करने पर भी विचार कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।